नमस्कार मैं हूँ साने राजपांडे और आप देख रहे हैं बिहाद सम्मधाता मा सरसती और हिंदू देवी देवताओं के अपमान पर फते बहादूर सींग जिनोंने मा सरसती का अपमान किया था उनके खिलाफ पुस्टर्स लग रहे हैं आपको बता दे कि शिव भवानी सेना के रास्टर अध्यक्ष ने इस पर चुपी तोड़ी है लव कुमार सींग ने उनके खिलाफ कहा है कि अगर कोई भी इंसान कोई भी आदमी अगर फते बहादूर सींग का जीब काट कर लाता है तो उसे इनाम में 10 लाख रुपे दिये ज अब अब अभी नंदन करेगी अपना फते बहादूर जीब के मुह में बवाशीर हो गया है इसलिए बार-बार हिंदू दर्मर सनातन धर्म पर अनाप सनाप बोलते हैं इस व्यक्ति का इलाज किया सकता है और इस व्यक्ति का डेने जाच होना चाहिए कि व्यक्ति हिंदू है भी या नहीं या इस व्यक्ति को कौन विदेशी सडयंतर के द्वारा इस व्यक्ति को एक मोटा पैसा आ रहा है और विदेशी सडयंतर के शिकार हो गए है फते बहाद करते हैं उनके खिलाफ उनने कहा है कि उनके जीब काट कर अगर कोई लेकर आता है तो उन्हें 10 लाख रुपए इनाम दिया जाएगा और साथ ही उन्होंने तेजस्वी पर भी तंच कसा है कि तेजस्वी ने चुपी की उसाद रखे इस मामले को लेकर ऐसी तमाम खबरों को द देखने के लिए देखते रहें प्यास मत आता है